नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily one liners twenty second March 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहले लामितीय एक्सरसाइज। देखिए, इंडियन आर्मी और सीशेल्स डिफेंस फोर्सेस के बीच में नाइन्थ जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुआ है लामितीय 2022। ये कहाँ पे हुआ है? Seychelles defence academy in Seychelles from March 22 to March 31 2022। तो बेसिकली ये शुरू हुआ है। अब सीशेल्स कहाँ पे है? अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के ईस्टर्न साइड में इंडियन ओशन में छोटा सा एक ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है सीशेल्स। कैपिटल है विक्टोरिया। पहले ये यूनाइटेड किंगडम का एक कॉलोनी था। 1976 में इन्हें इंडिपेंडेंस मिला था, राइट। अब देखिए, इंडियन आर्मी की तरफ से गोरखा राइफल्स लामिती एक्सरसाइज अटेंड किए थे। गोरखा राइफल्स का प्रिकांति बटालियन करके एक बटालियन ये अटेंड किया था, राइट। अब देखिए, इसके साथ साथ इंपॉर्टेंट कुछ bilateral exercise between India and other countries भी डिस्कस करते हैं। संप्रीति इंडिया एंड बांग्लादेश के बीच में, मित्रा शक्ति श्रीलंका के साथ, मैत्री थाईलैंड, वज्र प्रहार यूएस, युद्ध अभ्यास US, nomadic elephant Mongolia, Garuda Shakti Indonesia, Shakti exercise France, Dharma guardian Japan, Surya Kiran Nepal, hand in hand exercise China, SIMBEX Singapore, Shakti exercise France and CORPAT India and Thailand. अगला है सूरजकुंड मेला 2022। देखिए, 19 मार्च से एनुअल सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला शुरू हुआ है। ये बेसिकली एक सेलिब्रेशन है Indian folk traditions and cultural heritage का। दुनिया का लार्जेस्ट क्राफ्ट फेयर है सूरजकुंड मेला। इस पर India's handicraft, handlooms, cultural fabric का डिस्प्ले होता है। And this is one of a kind international artisan fair that provides a platform. देखिए, इस तरह का इंटरनेशनल कल्चरल फेयर जो होता है हमारे स्किल आर्टिसंस के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं अपना कल्चर एंड क्रिएटिविटी डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए। सूरजकुंड मेला होस्ट करता है Haryana tourism department. Over 20 country से इस मेला में पार्टिसिपेंट्स है from South Asia, Africa, Europe etcetera etcetera. तो ध्यान दीजिएगा, सूरजकुंड मेला हरियाणा। अगला है Formula One Bahrain Grand Prix 2022। Ferrari company sponsored Charles Leclerc from Monaco Formula One Bahrain Grand Prix 2022 जीता है एट बहरीन इंटरनेशनल सर्किट। देखिए, सबसे पहले बहरीन का मैप देख लेते हैं। एक वेस्ट एशियन कंट्री है, सऊदी अरेबिया के ईस्टर्न साइड में है, पर्शियन गल्फ में आपको दिखेगा बहरीन। एक आइलैंड कंट्री है, छोटे छोटे आइलैंड्स का एक आर्किपेलागो बोल सकते हो। बहरीन का कैपिटल है मनामा। अब वापस आते हैं। Carlos Sainz junior from Spain, he is also Ferrari sponsored, second position में आया है। While Lewis Hamilton, one of the famous Formula One car racer, third position में आया है। वैसे लुइस हैमिल्टन ग्रेट ब्रिटेन का है, ही स्पॉन्सर्ड बाय मर्सिडीज। अब ये जो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स है, this was the first Formula One race of 2022। देखिए, अलग अलग ग्रैंड प्रिक्स ऑर्गेनाइज होता है, एक एक कंट्री के नाम से जाना जाता है। वैसे जो फॉर्मूला वन है इसे एफ वन बोलते हैं। This is the highest class of open wheel auto racing series. ये कौन मैनेज करता है? This is very important, Federation Internationale de Automobile, F I A.
ये जो एफ आई ए है ये motor sports world governing body है, ये भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आप देखिए British and Italian Grand Prix जो है सबसे frequently held Formula One world championship है, मतलब सबसे फेमस भी आप बोल सकते हो British Grand Prix and Italian Grand Prix. 1950 में ये शुरू हुआ था, अब तक 72 एडिशंस हो चुका है British and Italian Grand Prix का। इसके बाद मोनाको ग्रैंड प्रिक्स सबसे ज्यादा बार हुआ है 67 टाइम्स। अब देखिए जो British Grand Prix, Italian Grand Prix, Monaco Grand Prix जो है, जो टॉप 3 पोजीशन में आता है, ये सारे ग्रैंड प्रिक्स जो है सेम कोर्स में होता है। कहां पे? Circuit de Monaco. Circuit मतलब जहां पे रेस होता है ना दोस्तों, इसे सर्क्यूट बोलते हैं। तो मोनाको में जो सर्क्यूट डे मोनाको है, इधर 67 टाइम्स ग्रैंड प्रिक्स हो चुका है। ये जो सर्क्यूट डे मोनाको है ये 3.337 किलोमीटर लंबा है, ठीक है। बहुत सारे लैप्स होता है एक सर्क्यूट में, ठीक है, मतलब 3.37 किलोमीटर का रेस नहीं होता है। कितने लैप्स होता है मैं भूल गया, आपको पता है तो आप बता दीजिए। मतलब बेसिकली जो फार्मूला वन रेस में कितने लैप्स होते हैं। वैसे मैंने एक वीडियो किया था फार्मूला वन रेस के बारे में, चैनल पे पड़ा हुआ है। Italy's Monza circuit has hosted the most Grand Prix on any circuit with 71। देखिए और एक रिकॉर्ड है, इटली का एक मोन्जा सर्क्यूट है, इधर सबसे ज्यादा बार ग्रैंड प्रिक्स हुआ है 71 टाइम्स। अगला है sports icon award. Former Indian cricketer Suresh Raina को स्पोर्ट्स आइकन अवार्ड मिला है at the Maldives sports awards 2022। देखिए बहुत सारे नॉमिनेशंस थे, like former Real Madrid player Roberto Carlos from Brazil, Jamaican sprinter Asafa Powell, former Sri Lankan captain and cricketer Sanath Jayasuriya, Dutch football legend Edgar Davids. तो इसमें से सुरेश रैना को ये अवार्ड मिला है। इनकी जो अचीवमेंट्स हुआ है इनके करियर में, इसके लिए ये अवार्ड मिला है। इवेंट चेयर किए थे president of Maldives Ibrahim Mohamed Solih, sports ministers, world renowned athletes and Maldivian athletes. तो देखिए ध्यान दीजिएगा, sports icon award at the Maldives sports awards 2022 को मिला है हमारा सुरेश रैना जी को। अगला है ब्रेन मैपिंग। देखिए आईआईटी मद्रास एक सेंटर लॉन्च किया है to generate and study human brain data. The centre plans to focus on high resolution brain imaging. और एक प्रोजेक्ट का भी प्लान है to map human brain at the cellular and connectivity level. तो बेसिकली ह्यूमन ब्रेन को मैप किया जाएगा सेलुलर लेवल में और कनेक्टिविटी लेवल में, ठीक है। इस इंस्टीट्यूट का ऑलरेडी इंटरनेशनल कोलैबोरेशन से in brain mapping efforts with United States of America, European Union, Japan, etcetera etcetera. वैसे आईआईटी मद्रास काफ़ी फेमस है इस तरह की साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल डिस्कवरीज के लिए। The centre is imaging postmortem human brains of different types and ages. क्या होता है दोस्तों पोस्टमार्टम? मरने के बाद जो डेड बॉडी का मेडिकल एग्जामिनेशन होता है ना दोस्तों, इसे पोस्टमार्टम बोलते हैं। इसे यह पता चलता है एक पर्टिकुलर पर्सन कैसे मरा, क्या रीजन से मरा, ठीक है, ये होता है पोस्टमार्टम। तो ये centre already postmortem human brains का इमेजिंग वगैरह कर रहे हैं। ऑलरेडी आईआईटी ने एक टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म बनाया है जिससे through centre high resolution and large format histology sections of human brains generate कर पा रहे हैं। अब इसमें हिस्टोलॉजी सेक्शंस लिखा है, क्या होता है histology? This is important for you. Histology is a branch of biology concerned with composition and structure of plant and animal tissues in relation to their specialized functions. तो basically plant and animal tissues के structure and composition के बारे में पढ़ाई करना, यह है हिस्टोलॉजी। मतलब एक एक एनिमल एंड प्लांट टिश्यूज का स्पेशलाइज्ड फंक्शंस क्या है ये पता करना, इसको हिस्टोलॉजी बोलते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, आईआईटी मद्रास ने एक सेंटर लॉन्च किया है बेसिकली ह्यूमन ब्रेन को मैप करने के लिए, और इसमें और एक टर्म आ गया हिस्टोलॉजी, ये मैंने आपको बता दिया क्या है, study of plant and animal tissues ये बोल सकते हो। Basically plant and animal tissues का स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन पता करने का एक स्टडी है हिस्टोलॉजी। अगला है United Nations International Day for the Elimination of Racial Discrimination. ये हर साल 21 मार्च को ऑब्जर्व करता है। इस दिन अलग-अलग events and activities world wide plan करते हैं। And the day aims to remind people. देखिए रेशियल डिस्क्रिमिनेशन का नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या है, इसके बारे में लोगों को रिमाइंड करना इस डे का ऑब्जेक्टिव है। It also encourages people to remember their obligation and determination. देखिए रेशियल डिस्क्रिमिनेशन को कॉम्बैट करना हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी ऑब्लिगेशन है, डिटर्मिनेशन है, ये सब लोगों को बताना, उन्हें एंकरेज करना इस डे का ऑब्जेक्टिव है। The International Day for the Elimination of Racial Discrimination was established 6 years after an event, Sharpeville tragedy. देखिए शार्पविल ट्रेजेडी के बारे में आपको पता होनी चाहिए। ये ट्रेजेडी होने के 6 साल बाद International Day for the Elimination of Racial Discrimination establish हुआ था। शार्पविल ट्रेजेडी आप अपार्थाइड मूवमेंट से रिलेट कर सकते हो। इस दिन पुलिस ओपन फायर किया था और 69 पीपल को मार दिए थे जब एक पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन हो रहा था साउथ अफ्रीका में शार्पविल करके एक जगह में। बेसिकली अपार्थाइड सिस्टम के अगेंस्ट एक मूवमेंट चल रहा था, पीसफुल मूवमेंट चल रहा था, तब पुलिस ने ओपन फायर किया। यह मार्च 21 1960 को हुआ था, ठीक है। तो इस डे का रिमेम्बरेंस के लिए भी International Day for the Elimination of Racial Discrimination observe करते हैं। तो Sharpeville tragedy is very important, ध्यान दीजिएगा। आज का final news, President confers Padma awards. देखिए हर साल on the eve of Republic Day Padma awards announce होते हैं। They are one of the highest civilian honours of India. तीन कैटेगरीज में अवार्ड दिए जाते हैं। सबसे ऊपर है Padma Vibhushan for exceptional and distinguished service, फिर Padma Bhushan distinguished service of higher order, फिर Padmashri distinguished service. And the award seeks to recognise achievements in all fields of activities और डिसिप्लिन्स। ये आपको ध्यान रखना है, ऑल फील्ड्स ऑफ एक्टिविटीज और डिसिप्लिन में अवार्ड दिया जाता है, कोई पर्टिकुलर फील्ड और डिसिप्लिन नहीं है। पर एक कंडीशन है, an element of public service is involve. जो भी फील्ड और एक्टिविटी में element of public service involve है उनको दिए जाता है पद्मा अवार्ड्स, ठीक है। तो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को पद्मा अवार्ड्स दिए गए 54 एमिनेंट पर्सनालिटीज को। इसमें हमारा first chief of defence staff general Bipin Singh Rawat ji भी इंक्लूडेड थे, जिनका देहांत हुआ था लास्ट दिसंबर में एक चॉपर क्रैश में। इनको पद्म विभूषण दिया गया, country second highest civilian award. वैसे इंडिया हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड कौन सा है? Bharat Ratna. Padma awards are conferred on the recommendations made by the Padma awards committee. ध्यान दीजिएगा, पद्मा अवार्ड्स कमिटी ये डिसाइड करते हैं किन किन को अवार्ड देने हैं, ठीक है। पद्मा अवार्ड्स कमिटी हर साल प्राइम मिनिस्टर कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। नॉमिनेशन प्रोसेस ओपन है पब्लिक के लिए, even self nomination can be made, ठीक है, अपने आप भी नॉमिनेशन दे, नॉमिनेशन दे सकते हैं। ये सब आप ध्यान दीजिएगा। पद्मा अवार्ड से regarding last year UPSC prelims में एक क्वेश्चन आया भी था। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.